प्रिग्रे मंत्री आमिशा सुनिया प्रेस कॉंफरेंस प्रेस करोड लोग दोजार सैतालिस में महान भारत की रतना के संकल के साजिदार बने और भारत के विकास की यातरा के भी साजिदार बने एक प्रकार से एक सो चालीस करोड की जनता को इतने महान लक्स के साथ जोड़ना एक बहुत वड़े विश्वस्नी अता का प्रमान है जो मोदी जी में देश की जनता देखती है तीसरे मेंडेट के बाद सो दिन समाप्त हो रहे हैं सो दिन में लगबग लगबग 15 लाग करोड रुपे की परियोदनाओं को चालू किया गया है सो दिन को मैंने 14 स्तमगों में बाटा है मैं एक एक करकर सब के लिए कुछ न कुछ कहना चाहूंगा इंफ्रास्ट्रक्चर का जहां तक सवाल है सो दिन में दिन लाग करोड की परियोदनाओं हमने घोसित भी किये इंप्रिमेंटरेंशन भी शुरू हुआ है माराश के वदवान में 76,000 करोड की लागत से मेगा पॉर्ट वनेगा जो पहले दिन से ही वीश्व के दस प्रमुक बंदर गाहों में सामिल होगा 49,000 करोड की 25,000 अनकरनेक्टेड गाहों को जोडने की योजना ए योजना 100 की आबादी वाले गाहों को भी जोड़ेगी तो एक प्रकार से मजले, तोले और आदिवासिक छेत्रों की छोटी वसाहतों को भी अब रोड से बारमासी करेंक्टीड दी जाएगी 50,600 करोड की लागत से भारत के बड़े रोडों को भी बढ़ाने का नेनए नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है वारानसी में लाल बादूर सास्त्री इंटरनेशनल एरपोर्ट, पस्यम मंगाल में बागदोगरा, बिहार में बिहिटा में उन्नयन और अगत्ती और मिनी कोई में नवी हवाई पट्टी बना कर परियतन को बढ़ावा देने के लिए आगे बढ़े हैं बैंगलोर मेट्रो के फेज तीन, पुने मेट्रो, धाने इंटिग्रर रिंग मेट्रो और कई सारे मेट्रो के प्रोजेक भी हमने इस वादीन में आगे बढ़ा है किसानों को और कुशी का जहां तक सवाल है सत्तरवी की प्रदान मंत्र किसान सन्मान योजना की साड़े नौ करोड किसानों को 20,000 करोड रुपया वित्रित किया गया और अभी तक कुल 12,33,000,000 को 3,000,000 करोड रुपया वित्रित किया गया है खरीब फसलों का MSP बढ़ाया गया है मैं MSP पर जरूर कहना चाहूंगा कि आप लोग भी आंकरों का ध्यान करियेगा UPA सरकार और कॉंग्रेस की राज्य सरकारों से कई गूना ज्यादा MSP की खरीदी भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने की है अमारी NDA सरकार ने की है यही बताता है कि सरकार किसानों के हीतों को समर्पित है मक्के से इथेनल के उत्पादन के लिए सहकारी चीनी मिलो के इथेनल उत्पादक इकाईयों का मल्टीफिड इथेनल इकाईयों में दुपानतरन किया गया है अब रुना केवल गन्ने के रस से मक्के से भी इथेनोल उत्पाद कर पाएंगे तो जीस वक्त देश में चीनी की जरूर्यात होगी तब गन्ने का रस का उप्योग नहीं होगा, मक्के का उप्योग होगा और चीनी ज्यादा होगी तब चीनी के रस से इथेनोल बनेगा हमने प्याज और बासमती चावल की निन्यतम निरियात मुल्य MEP को हटा दिया गया है प्याज पर निरियात सुल्क 40% से 20% करा है और एग्रीशोर नाम का एक नया फंड लॉंच करने का भी हमने काम किया है मध्यमवर्ग को भी इसोव दिनों में कई सारी राहत दी गई है टैक्स राहत साथ लाग तक की आए पर अब कोई टैक्स नहीं लगेगा वन रैंक वन पेंशन का तीसरा वर्ज संसकरन लागू कर दिया गया है और तीन करोड घर प्रदानमंत्री आवास योधना के तहट स्विक्रूत किये गए हैं सहरी योधना के तहट एक करोड घर और ग्रामे इलाकों में दो करोड घर प्रदानमंत्री सुर्यगर मुप्त बिजली योजना एक प्रकार से 24 के बीच 2024 के भी धाई लाक से ज़्यादा गरों में सहर उर्जा का सिस्टिम अब तक लग चुका है एक अनूठी योजना है जिससे मध्यमवर के परिवारों का बिजली का बिल्तो मुप्त होई जाता है साथ में सवर उर्जा के हमारे लक्स की पूर्थी के लिए भी वो कंट्रिब्यूट करते हैं PME Bus सिवा Environment Friendly System तयार करने के लिए लगबग 3400 करोड की सहायता से हमने PME Bus सिवाओ की स्विकृति दी है और स्टार्ट अप को वित्ति रहत और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट अप पर 31% का बोज डालने वाले एंजल टेक्स को समाप्त करने का भी नेनय भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने दिया है National Industrial Corridor Development Program के तरह 12 इंडिस्टियल जौन बनाये जाएंगे वो कही न कहीं बड़े National Highway से लिंक होंगे इसके आसपास होंगे एषी National Industrial Corridor Development Program के तरह 12 इंडुस्टियल जौन देश के हर्ग सित्र में बनाने का हमने नेनय किया है सबसे महतवपूर नीने मद्यमवर के लिए मुद्रा रोन की सीमा 10 लाग से बढ़ा कर 20 लाग कर दी गई है पुराने रोन का जिन्होंने सफलता पुर्वक बुक्तान किया है वो सभी को इसका फाइदा मिलेगा MSME के लिए क्रेडिट गारंटी स्कीम सुरू की गई छोटे व्यापारियों और छोटे उद्यमयों को बिना गारंटी से इससे रोन मिल पाएगा और उनके व्यापार को नई सरलता और सामर्थ दोनों मिलेगा ससक्त युवा ये किसी भी देश के विकास की प्राथमिक सर्थ है दो लाग करोड के PM पैकेज की घुशना हमने की है जो पांच साल में चार करोड दस लाग युवाओ को इसका लाप पहुँचने वाला है एक करोड युवाओ को टॉप कंपनी में इंटरंशीप के अउसर एलाउंस और एक मुस्त सहायता रासी देने का भी नेलय हमारी सरकार ने किया है केंद्र सरकार ने भी लगबग लगबग कई हजार नियुक्तियों की घुशना की है कैपिटल एक्स्पेंडिचर को बढ़ा कर 11,11,000 करोड तक पहुचाना एक अपने आप में एक मिल का पत्थर है इससे कई युवाओ को रोजगारी के नए अवसर पैदा होंगे और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी मद्बूत होगा PLI स्कीम और 12 इंडेस्ट्रिल जौन के विकास से भी तजग्य युवाओ की नौकरियों का स्रूजन होगा स्टार्ट अप और MSME के लिए जो वित्य प्रोस्ताहन हमने दिया है वो भी युवाओ के लिए कारगर साबित होने वाला है दिन दयाल अंतियोदय युदना के तहट 10 करोड से अधीक महिलाओ को संगठीत कर 90 लाक से अधीक स्वयम सहायता जूत बनाए गए हैं लगपती दिदी युदना के तहट 11 लाक नई लगपती दिदियों को ये 100 दिन में प्रमान पत्र दिया गया है एक करोड से अधीक लगपती दिदियां प्रती वर्स एक लाक रुप्या सालाना कमाई कर रही हैं ये महिलाओ के लिए एक लाक का रासी एक स्वप्न मना जाता था आज वो स्वमान के साथ अपना जीवन जीवे इसके साथ परियतन दिदियों जो गायर का काम करेगी परियतन मित्रों और ड्रॉन दिदि के माध्यम से सेल्प हेल्प ग्रूप और युवाओ को परियतन से ज जन जातिये उन्नत ग्राम अभियान इसके तहट 63,000 जन जातिये गाउं का पून विकास किया जाएगा जिसे 5 करोड आदिवासियों की आर्थिक स्तिती में सुधार आएगा ये योधना के तहट गाउं को प्राथमिक जरूरियातों से और प्राथमिक सुविदाओं से संपू दिन में दिये गए एक लव्य मॉडल आवासिय विध्या लए एक नए पहलू के साथ नए आयामों के साथ फिर से इंट्रीज हो रहा है वकप संसोधन विधैक 2024 वकप संपत्यों के प्रबंधन और संदक्षन और उसके दूरूपयोग तीनों के कमिटेड है और आने वाले दिनों में पार्लामेंट में इसको पारित किया जाएगा आयुशमान भारत योदना अजदेश के कई करोड लोगों के जीवन का सरल जीवन का आधार बनी हुई है पांच लाग तक का स्वास्त से जुड़ा सभी खर्चा एंडिये की नरेंद्र मोधी सरकार उठा रही है औ अब जैसा हमने हमारे घोष्णा पत्र में वादा किया था सतर वर्स या उससे अधीक आयू के सभी रुद्ध नागरिकों को पांच लाग तक का मुप्त कवरेज दिया जाएगा इसमें जो घरीब घर में सतर साल से अधीक वाले लोग हैं उनको अपने कार्ड के अलावे औ और पांच लाग दिया जाएगा तो उनका कवरेज एक प्रकार से दस लाग तक किया जाएगा करिब करिब साड़े चार करोड परिवारों के छे करोड भूद्ध नागरिकों को इसका फाइदा मेंगा इसमें आई की कोई सिमा नहीं रखी गई 75,000 नई मेडिकल सीटे बढ़ा कर हम मेडिकल एज्यूकेशन के लिए विदेश पर की निर्भरता को लगबग लगबग समाप्त कर देंगे हमारी पूरी रिक्वार्मेंट ए 75,000 सीट बढ़ने के साथ ही पूरी हो जाएगी और इसके लिए हमने तीन साल का लक्स रखा है नियमित ठिका करन के लिए उसको डिजिटल बनाने के लिए यूविन पॉर्टल भी यही 100 दिन में सुरू किया गया और देश के डॉक्टर की एक सेंट्रलाइज रिपोजटरी बनाने का काम भी इसी 100 दिन में हुआ है 23 अगस्त को पहला अंतरिक्स दिन मनाया गया है इससे किसोरों को और युवाव को अंतरिक्स के शेत्र में रूची लेने के लिए प्रोच्छाहन देने के लिए और उनका हैंड होलिंग करने के लिए धेर सारी योधना इस सुरू की गई अंतरिक्स टार्टप के लिए एक हजार करोड के वेंचर कैपिटल फंड की योधना भी हुई आपदा प्रबंधन के लिए राष्टियत डेटाबेज और ग्रामेंड भूमी रेकोर्ड के लिए भूवन पंचायत पोर्टल भी सुरू किया गया है सेमी कंडक्टर घुजरात के सानन में सेमी कंडक्टर की इकाई स्थापित की गई और मैं आपको बड़े विश्वास के साथ बताता हूं कि आने वाले दस सालों में भारत सेमी कंडक्टर के क्षितर में एक बहुत बड़ा प्लेयर बनके उभरेगा लॉइन ओडर का जहां तक सवाल है पुराने बृटिशरों ने बनाए हुए अपराधिक कानूनों को बदल कर एक जुलाई दोजार चौबीस को तीन नए कानून इंप्लिमेंट किये गए भारतिये डंड सहिता भारतिये नागरिक सुरक्षा सहिता और भारतिये साक्स अध दिनियम ये तीनों क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम के पूर्ति करने वाले कानून आने वाले दिनों में हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम को न केवल लोक भोग्य बनाएंगे लोगों को न्याय मिलने का एक सरल रास्ता होगा समय पर न्याय मिलने की सरुवात होगी और मैं बड़े विश्वास के साथ आपको बताना चाहता हूँ कि तीन साल के बाद जब इसका complete implementation समाप्थ होगा, हम दुनिया में सबसे आधूनिक criminal justice system रखने वाले देशों में से एक बन जाएंगे। सहरी बाड़ प्रबंदन के लिए 6350 करोड लुपे की नई योदना देश में पहली बार लाई गई, लदाख में पांच नई जिले बनाए गए, 25 जुन को समविदान हत्या दिन मनाने का फैसला करकर आने वाली पीड़ी को इमर्जनसी जैसे काले दोर से देश को न गुजरना पड़े, इसलिए जागरूत करने का एक हमिशा के लिए प्रयास करने का नेन लिया गया है। रूस और युक्रेन की महतवपूर यात्राव पूरी दुनिया आज के साथ नजर गड़ा कर बैठी है। पहली बार भारत में इनोशको की 200 धरोहर समीति की बैठक हुई आने वाले दिनों में इससे हमारी कई धरोहरों को वापिस लाने में हमें बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है। आपदा प्रबंदन अधिनियम इसको 2024 में लोकसभा में पेस किया गया है और मैं मानता हूँ कि अर्बन फ्रड मैनेजमेंट, अगनिसमन सेवाए, ग्लेसियर जिल्वी स्पोर्ट, फ्लड और अन्यट डिजास्टर के मिटिगेशन के हितु यह जो आपदा प्रबंदन अध 55 करोर की योधिना भी इस सब विशिष्ट आपदाओं के लिए निश्चित किये गए हैं, चार सतंबर को 35 सालों के संगर्ज के बाद त्रिपूरा में NLFT और ATTF के साथ 37 समझोता किया गया, मानस हेल्प लाइन नार्कोटिक्स की रोकदाम के लिए और सुचनाओं के लिए अगले 5 साल में 5000 साइबर कमंडो तयार किये जाएंगे और साइबर अपराद के लिए सस्पेक्ट रजिस्ट्री भी तयार की जाएगी, इतना सारा जो काम उसको अंजाम देने में सफलता मिली है, उसका कारण है जब हम चुनाओं में गए, रादनितिक पार्टियां और चुनाओं में गए थे, परन्तु मोदी जी ने चुनाओं के 6 मेने पहले ही बीरोक्रसी को एक काम दिया था, कि पाइपलाइन में जितनी भी चीज़े पड़ी है, जो भी नई सरकार आएगी, उसके लिए समाप्त करकर रखे, जिससे देश के विकास के घती में बाधान उत बनना हो, इसी का परिणाम है कि ये लगबग लगबग लाखो करोड़ के काम, सौ दिन के अंदर ही हम कैबिनिट तक की पूरी प्रोसीजर और कई जगे तो टेंडरिंग भी समाप्त कर चुके हैं, इसके कारण देश की विकास की घती नकेवल बढ़ेगी, देश सुरक्सित संपन होगा और नई सिक्सानिती को इंप्लिमेंट करकर सिक्सा के सीटर में भी हम आगे बढ़ेंगे, मैं आसा करता हूँ कि मोदी जी के नेत्रुत में ये जो विकास का रहत चला है, वो आगे पर भी चला रहेगा, इसका हम सभी को विश्वास हैं, अब आप सब इसके बा सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद दूँगा हिंदी के प्रती जो आपका अनुराग है, हिंदी को अंतराश्टे भासा बनाने की बात आपने कही है, लेकिन मेरा सवाल है, विक्षित भारत में जो राजनेतिक विमर्स है, भासा का जो विमर्स है, उस पर सवाल करना चा जै प्रकाश जी ने कहा है, कि महिलाएं अगर लिपिष्टिक लगा कर और पाउडर लगा कर, एक मिट, एक मिट, जी सर, भाई मैं रोज आपके लिए उपलब्द हूँ, आज के प्रेस कॉन्फरेंस का विसयानतर न हो, इसके लिए मेरे आपसे सबसे विननती है, कि सौत द भासा का जो विमर्स है, विक्षित भारत में कितना सार्थक होगा, केंद्रिय मंत्री रवनीत बिट्टु जी ने प्रतिपक्ष के नेता राहुल पांजिक आतंक आप पोलिटिकल सवाल की दिशा में न जाईए, मैं धर्ड़ता से नहीं जवाब दूँगा, बार-बार कहन पड़े अच्छा नहीं लगता है, जहां तक भासा का सवाल है, मैं सपष्ट कर देता हूँ, हमारी सरकार मानती है कि कोई भी देश अपनी स्थानिय भासाओं को समाप्त करकर विकास नहीं कर सकता है, स्थानिय भासाओं के साथ हमारा इतियास, हमारी संस्कूती और हमारी प दाटाए का जहां तक सवाल है मैंने बहुत स्पष्ट किया है के हिंदी का किसी स्थानि भासा से कोई स्परदान נहीं है राजभासा विभागी अब एक ऐसा पोर्टल ले कराएगा किसी भी भासन का, किसी भी लेक का, किसी भी आलेक का, कुछ सेकंडों में ही समविदान की आटवी सुची की सभी भासाओं में भासानतर कर देगा। सवाल है कि क्या सरकार की कोई ऐसी योजना है कि मिडिल और लोवर मिडिल क्लास को भी इस योजना में शामिल किया जाए। आवश्मान भारत में सब्सक्राइब क्या लोवर मिडिल क्लास को भी शामिल करने की योजना है। सत्तर साल के उपर के जितने वरिष्ट नागरीकों को पांच लाग तक की सुविधाएं देनी है उसमें हमने आई की कोई सिमा नहीं रखी कोई भी व्यक्ति को फाइदा मिलने वाला है देश के सभी सत्तर साल से वरिष्ट नागरीकों को फाइदा मिले गा है तो स्वाभाईक रूप से मध्यमवर्ग और उच्छतर मध्यमवर्ग और कोई लेना चाहे ना चाहे मुझे मालूम नहीं है मगर कोई करोड़ोपती भी लेना चाहे तो वो एंटाइटल हो गए 255 सर मैं अमित हुँँ टाईप से एक सवादिन के जो ऑचिभमेंट्स की बात हो रही है उसमें तमाम चीजें है लेकिन विपक्ष ये कहरा है जिस तरह से चीजे हो रही है और कई लोग के उसको देखे करें कि कि सरकार में रेल हाथ से हो रही है लेकिन जो देखा गया है किस तरह से सामने हुए तो का पूर रखता है कि उसमें सेबर्टाइज वाली भी चीज हो रही है या कोई साजिश है उसमें जानवुच के सरकार को बदनाम करने की कोशिश रेल भादसे के जरिए जवाब आपने ही दे दिया मैं क्या बताओ बताईए मित्रो रेलवे का जिस तरह से एक्सपांशन हो रहा है एक्सपांशन देश की जनता फिल कर रही है और जहां तक हाच्छो का सवाल है हम इसकी तैय तक जाकर इसकी जांच करेंगे कारण जो भी है इसका निवारन करने के लिए सरकार कट्यूबद है आपके सवाल किसके अलावे भी मेरी विगत दो दिन में असुनी जी से लंबी बात हुए उन्होंने पुरा रोड मैप तयार करा है हाच से अगर सड़ी अंत्र है तो वो भी लंबा नहीं चलेगा और जहां-जहां कोई और चीज की जरूयत है ग चले आगे बढ़ते हैं गौलियर के जिवाजी बिश्वें